Hello guys, how are you. आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल अपना फ्यूचर डॉट कॉम पर। तो आज की जो pathanabhiyaan है, gatividhipatrak 45 को करेंगे। यह 14 मार्च 2022 के लिए है। तो यह जो gatividhipatrak है कक्षा छठी से लेकर आठवीं कक्षा के सभी विद्यार्थियों के लिए है। तो यहाँ पे सबसे पहले विद्यार्थी ने अपना नाम लिखना है। यहाँ पे फिर अब शिक्षक या शिक्षिका का नाम लिखना है जो आपको हिंदी पढ़ाता है। आज हमारी, आज की जो हमारी वर्कशीट है वो gatividhipatrak है जो वो कौन सी है, हिंदी की है। तो आज का जो टाइटल क्या है, हम क्या पढ़ेंगे, किस बारे में पढ़ेंगे, वो हम पार्कों के बारे में जान, जानेंगे। पार्क कौन सा, मुगल गार्डन। आज का हमारा कौन सा पार्क है, मुगल गार्डन। वैसे प्यारे बच्चों, आपने बहुत से पार्क देखे होंगे अपने आसपास, अपने इन्वायरमेंट में, अपने एरिया में, या आप कहीं शहर में और भी अपने कहीं गांव में बहुत से पार्क देखे होंगे। तो पार्कों की हमारे जीवन में बहुत इम्पोर्टेंस है और इन पार्कों की बहुत सी अपनी अपनी विशेषताएं होती है। तो आइए अब इसको शुरू करते हैं। मुगल गार्डन राष्ट्रपति भवन है जो ये भारत के राष्ट्रपति का सरकारी निवास है। यह शानदार भवन इंडिया गेट के सामने है, राजपथ के पश्चिम छोर पर स्थित है। रायसीना पहाड़ी पर बना यह भव्य स्मारक सन 1929 में बनाया गया था। इस भवन के प्रांगण में विश्व प्रसिद्ध मुगल गार्डन भी स्थित है। यह बाग दुनिया भर में प्रसिद्ध है। यहाँ प्रतिवर्ष लाखों सैलानी इसकी सुंदरता निहारने आते हैं। यहाँ पे लाखों सैलानी मतलब जो अन्य क्षेत्रों से, अन्य एरिया से, शहर से या दूसरे स्टेट से यहाँ पर लोग आते हैं इसकी सुंदरता को देखने के लिए। निहारने का मतलब है सुंदरता को देखना। इस बाग में सैकड़ों किस्म के रंग बिरंगे और सुगंधित फूल दिखाई देते हैं। इस सैकड़ों किस्म का मतलब है, मतलब 100 के लगभग जो इसकी ब्रांड है वो टाइप है, वो उसके आसपास 100 के आसपास की जो किस्म है वो आप देख सकते हैं। यानी कि किस्म का मतलब होता है यहाँ पे टाइप, यानी कि प्रकार। रंग बिरंगे और सुगंधित फूल दिखाई देते हैं। वसंत ऋतु में इनका सौंदर्य देखने, देखते ही बनता है। यानी कि बसंत ऋतु में जब इसका जो बारिश होती है या मतलब वसंत ऋतु आती है तो जो इसका सुंदरता होती है वो बहुत ही अधिक हो जाती है, यानी कि उसकी सुंदरता में चार चांद लग जाते हैं। यहाँ अनेक प्रजाति के वृक्ष भी लगाए जाए, लगाए गए हैं।
अनेक प्रजाति यहाँ पे प्रजाति का मतलब वही हो गया टाइप, यानी कि अनेक तरह की जातियाँ, प्रजातियाँ, जैसे वृक्षों की भी जातियाँ होती है, उनके टाइप होते हैं। इन सब के अतिरिक्त औषधीय गुणों से युक्त पौधे और जड़ी बूटियाँ भी क्यारियों और गमलों में प्रदर्शित की जाती है। क्यारियाँ क्या होती हैं? छोटी छोटी ही पार्ट में, ज़मीन के जो छोटे छोटे पार्ट में उसको ज़मीन को बांट दिया जाता है और उनमें अलग अलग तरह के जो जड़ी बूटियाँ होती हैं और पेड़ पौधे मतलब पौधे लगाए जाते हैं और ये गमलों में भी प्रदर्शित किए जाते हैं। जैसे आप अपने घरों में भी अपने बहुत से जैसे छोटे छोटे पेड़ पौधे, जैसे तुलसा का हम पौधा लगाते हैं, वो गमलों में लगाते हैं या ज़मीन में गड्ढा खोद कर भी लगा सकते हैं। चारों ओर बिछी हुई घनी मुलायम हरी हरी धूप चलने का अपना ही आनंद है। यानी कि जो उसमें धूप होती है, हरी हरी घास होती है, वो बहुत मुलायम होती है। जब हम उस धूप पर चलते हैं तो हमें बहुत आनंद आता है। तो इस जो गार्डन में इस तरह की धूप देखने को मिलती है। लगता है जैसे मखमल के गलीचों पर चल रहे हों। यानी कि जब हम उस धूप पे चलते हैं तो हमें ऐसा लगता है हम मखमल के गलीचों के ऊपर से चल रहे हैं, इतनी मुलायम वो धूप होती है। इन सब की देखभाल बड़ी सावधानी और परिश्रम से की जाती है। अनेक कुशल माली और बागवान इस कार्य में लगे होते हैं। जब इस उद्यान में फव्वारे चलते हैं तो इनकी तो इसकी छटा कई गुना बढ़ जाती है। छटा मतलब सुंदरता, इसकी झलक बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो जिस तरह से आप यहाँ पे इस पार्क में, जिसके प्रांगण में ये देख रहे हैं आप, तालाब सा होता है। इस तालाब में कितना सुंदर पानी है, जो कितना साफ पानी दिखाई दे रहा है। ये भी इस पार्क की एक विशेषता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कितने तरह के जो फूल लगाए हुए हैं इनकी क्यारियों में, इनके साइड बाय साइड कितने अच्छे अच्छे फूल लगाए हुए हैं, कितने अच्छे अच्छे पौधे हैं। और यहाँ पे आप देख रहे हैं पेड़ भी लगाए हुए हैं, ये अनेक तरह के पेड़ हैं, अनेक ब्रांडेड हैं इनकी। और इस तरह से आप यहाँ देख रहे हैं ये फुहारा है, ये फुहारा ये फुहारा कैसे होता है, जैसे यहाँ पे एक पाइप होती है, उस पाइप में छोटे छोटे सुराख होते हैं और उस पाइप से पानी को प्रेशर के साथ, मोटर के साथ, बड़ी बड़ी मोटर होती है, उनमें उस पानी को क्रॉस किया करा जाता है और उस पानी की जो प्रेशर होता है उन जो सुराख होते हैं उनके अंदर से निकलता है और एक फुहारे का रूप बन जाता है। इस तरह से हमने फुहारा क्या होता है, कैसे बनता है, उसके बारे में हमने जान लिया। तो इस तरह से इस जो गार्डन की जो कितनी अच्छी अच्छी विशेषताएं हैं, ये है मुगल गार्डन, प्रसिद्ध गार्डन है। यहाँ पे अब कुछ क्वेश्चन है, उनकी जो एक्टिविटी है उनके बारे में अब जानते हैं।
अभी यहाँ पे पहली जो एक्टिविटी है या पहला क्वेश्चन है, क्या दिया गया है? अपने विद्यालय में लगे हुए किन्हीं दस पेड़ पौधों के नामों की सूची बनाएँ। यानी कि आपने अपने विद्यालय में जाना है या आपने पहले भी पता होगा तो आप उसके हिसाब से भी लिख सकते हैं, या नहीं पता है तो आप एक बार ऑब्जर्वेशन कर सकते हैं, जाके उनका नाम, उनके बारे में जानकारी हासिल करके फिर अपनी कॉपी में लिख सकते हैं। तो मैंने जो लिखी है वो कि कौन कौन से दस पेड़ पौधे हैं तो मैं उनको बताता हूँ। सबसे पहला क्या है? पीपल का पेड़ है। दूसरा क्या है? नीम का पेड़ है। तीसरा क्या है? तुलसी का पौधा है। नंबर चार क्या है? बरगद है। नंबर पाँच क्या है? आम का पेड़ है। नंबर छः क्या है? अमरूद का पेड़ है। नंबर सात क्या है? केले का पेड़ है। नंबर आठ क्या है? आंवले का पेड़ है। नंबर नौ क्या है? शीशम का पेड़ है। नंबर दस क्या है? अनार का पेड़ है। तो मैं आपको एक बार पेड़ और पौधों के बारे में बता देता हूँ। पेड़ क्या होते हैं? बहुत बड़े बड़े होते हैं और उनकी जो शाखाएँ होती है बहुत मजबूत होती हैं और मोटी मोटी और बहुत बड़ी बड़ी होती है और बहुत ऊंचाई तक होते हैं पेड़। लेकिन जो पौधे होते हैं उनकी हाइट बहुत कम होती है, उनकी शाखाएँ भी कमज़ोर होती है और इस तरह से पेड़ और पौधों में अंतर आप और भी अपने हिसाब से, अपने पेरेंट्स से, अपने टीचर से, अपने फ्रेंड से पूछ सकते हैं कि पेड़ और पौधों में क्या अंतर होता है। तो अब दूसरा क्वेश्चन है, आपके घर के आसपास के किसी बाग या पार्क की विशेषताओं के बारे में दस पंक्तियाँ लिखें। यानी कि आपने दस लाइनें लिखनी है। यदि कोई आपके पास कोई बाग है या कोई पार्क है, उसकी दस विशेषताएँ क्या क्या है, क्योंकि आप वहाँ पे जाते होंगे, आपने पता होगा, तो आपने इसको अपने हिसाब से लिखना है। तो मैंने जो मेरे जो पार्क नज़दीक है, मैंने उस पार्क की विशेषताएँ जानी है और मैंने वो लिखी है। तो कौन कौन सी है? पहली, जो हमारे साथ में जो पार्क है, आपने सबसे पहले उसका नाम लिखना है। जो आपके पास पार्क है, मैंने अपने यहाँ पे पार्क का नाम नहीं लिखा है, लेकिन आप लिख सकते हैं। अपने पार्क का नाम लिख ले, फिर उसका क्या लिखना है, यह पार्क बहुत अच्छा है। नंबर दो, घूमने के लिए यह एक सही जगह है। नंबर तीन, यानी कि यहाँ पे हम मॉर्निंग वॉक या इवनिंग वॉक कर सकते हैं, घूमने के लिए अच्छा इन्वायरमेंट है। नंबर तीन, यहाँ बहुत से छायादार पेड़ भी हैं। नंबर चार, हम सब सुबह की सैर के लिए इसी पार्क में जाते हैं। नंबर पाँच, यहाँ पर बहुत से सुगंधित फूलों के पौधे भी हैं। नंबर छः, यहाँ सुबह की हवा ताज़ा और स्फूर्तिदायक होती है। नंबर सात, सभी लोग इस पार्क को पसंद करते हैं। नंबर आठ, यहाँ पर व्यायाम करने के लिए बहुत सी मशीनें हैं।
नंबर नौ, इस पार्क में सभी लोग मनोरंजन करते हैं। नंबर दस, इस इलाके में यह पार्क बहुत प्रसिद्ध है, यानी कि ये फेमस पार्क है, बहुत से लोग इसकी विशेषताओं के बारे में जानते भी हैं। तो इस तरह से मैंने अपने अपने जो पार्क है हमारा नज़दीक है उसके बारे में लिखा है। आप इसमें इसको एच भी लिख सकते हैं, सेम भी लिख सकते हैं और अपने अपने हिसाब से इसमें चेंज भी कर सकते हैं। तो नंबर तीन क्या है, आपको कौन सा फूल अच्छा लगता है और क्यों लगता है, यानी कि आपने ये बताना है कि आपको कौन सा फूल अच्छा लगता है, अगर अच्छा लगता है तो क्यों लगता है। तो जैसे मुझे कौन सा है, मुझे गुलाब का फूल बहुत पसंद है। क्यों? क्योंकि यह बहुत अच्छी सुगंध देता है और यह अनेक प्रकार का यानी कि अनेक कलर का होता है। इस तरह से आप अपने हिसाब से इसको लिख सकते हैं और चेंज भी कर सकते हैं आपको कौन सा फूल पसंद है, और आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। अब नंबर चार क्या है, हम पेड़ पौधों की देखभाल कैसे कर सकते हैं, इस बारे में पांच वाक्य लिखें। हमें यह ज्ञान भी होना चाहिए कि जो पेड़ पौधे होते हैं उनकी देखभाल कैसे की जाती है, और इस बारे में हमें ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारे जो आसपास है आजकल पेड़ों की जो संख्या है वो बहुत कम होती जा रही है, लोग पेड़ों को काट रहे हैं। तो इसलिए हमें और इन पेड़ों के विशेषताओं के बारे में जानना चाहिए। तो जो मुझे क्या क्या चीज़ें मतलब करनी चाहिए पेड़ को सुरक्षित रखने के लिए और एक पेड़ के लिए, तो मुझे तो ये चीज़ें अच्छी लगी है। आप अपने हिसाब से इसको चेंज भी कर सकते हैं। जैसे क्या है, नंबर एक है, हर व्यक्ति को एक पेड़ अवश्य लगाना चाहिए। नंबर दो, आवश्यकता के अनुसार उसमें पानी डालना चाहिए। नंबर तीन, उचित मात्रा में खाद भी डालना चाहिए। नंबर चार, उसकी अनावश्यक टहनियों को काटते रहना चाहिए। नंबर पाँच, उस पर धूप और छाँव का विशेष ध्यान रखना चाहिए। बिल्कुल रखना चाहिए, क्योंकि बहुत से जो पौधे होते हैं और जो सर्दी और गर्मी का उन पर विशेष प्रभाव पड़ता है। जैसे बहुत से पौधे ऐसे होते हैं जो सर्दी में सूख जाते हैं, वो सर्दी की वजह से वो मुरझा जाते हैं, इसलिए हमें उनको सर्दी से बचाने के लिए उनका विशेष ध्यान रखना चाहिए। और कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो गर्मी में बहुत जल, गर्मी होती है जब तेज़ होती है वहाँ पे सूख जाते हैं, जल जाते हैं, इस वजह से भी हमें उन पौधों का ध्यान रखना चाहिए। कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिनमें अधिक मात्रा में पानी ठहर जाता है उनकी जड़ों में, तो इस वजह से वो गल जाते हैं और सड़ जाते हैं। इस तरह से हमें ध्यान रखना चाहिए। तो बहुत सी जानकारियाँ हैं जो एक पेड़ और पौधों के लिए हमें होनी चाहिए। तो इस तरह से हमें पौधे अगर लगाने हैं, कोई पेड़ लगाना है तो इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग लगाना चाहिए। जैसे सर्दियों में कभी जो हम पेड़ लगाते हैं वो नहीं चल पाएंगे, यानी कि वो आगे नहीं बढ़ पाएंगे, बड़े नहीं हो पाएंगे। इसलिए हमें जो अगर कोई पेड़ लगाना है तो वो बारिश के मौसम में लगाना चाहिए, क्योंकि बारिश के मौसम में जो पेड़ है का विकास होता है वो बहुत तेज़ी से होता है और बहुत जल्दी पेड़ बड़ा हो जाता है।
तो इस तरह से स्टूडेंट आपको ये वर्कशीट समझ में आ गई होगी, मुझे पूरी आशा है। तो आप इसको अपनी कॉपी में कर सकते हैं और अपने टीचर को दिखा देना। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है और थैंक्स फॉर वाचिंग। और अभी तक भी यदि आपने मेरे इस यूट्यूब चैनल अपना फ्यूचर डॉट कॉम को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। Thanks for watching.